किसी गांव में एक बूढ़ा व्यक्ति अपने बहू और बेटे के साथ रहता था। परिवार सुखी संपन्न था, किसी तरह की कोई परेशानी नहीं थी। बूढ़ा बाप जो किसी समय अच्छा खासा नौजवान था, आज बुढ़ापे से हार गया था। चलते समय लड़खड़ाता था, लाठी का सहारा लेता था, चेहरा झुर्रियों से भर चुका था। बस अपना जीवन किसी तरह व्यतीत कर रहा था। घर में एक चीज अच्छी थी कि शाम को खाना खाते समय पूरा परिवार एक साथ टेबल पर बैठकर खाना खाता था। एक दिन शाम को जब सारे लोग खाना खाने बैठे, बेटा थका हारा ऑफिस से आया था। बेटा ऑफिस से आया था, भूख ज्यादा थी सो जल्दी ही खाना खाने बैठ गया और साथ में बहू और एक बेटा भी खाना खाने लगे। बूढ़े हाथ जैसे ही थाली उठाने को हुए, थाली हाथ से छूट गई, थोड़ी दाल टेबल पर गिर गई। बहू बेटे ने घृणा दृष्टि से पिता की ओर देखा और फिर से अपने खाने में लग गए। बूढ़े पिता ने जैसे ही अपने हिलते हाथों से खाना खाना शुरू किया तो खाना कभी कपड़ों पर गिरता तो कभी जमीन पर। बहू ने चिढ़ते हुए कहा,
हे राम, कितनी गंदी तरीके से खाते हैं। मन करता है कि इनकी थाली किसी और कोने में लगवा दूं।
बेटे ने भी ऐसे सिर हिलाया जैसे पत्नी की बात से सहमत हो। बेटा यह सब मासूमियत से देख रहा था। अगले दिन पिता की थाली उस टेबल से हटवा कर एक कोने में लगवा दी गई। पिता की डबडबाई आंखें सब कुछ देखते हुए भी कुछ बोल नहीं पा रही थी। बूढ़ा पिता रोज की तरह खाना खाने लगा। खाना कभी इधर गिरता तो कभी उधर। छोटा बच्चा अपना खाना छोड़कर लगातार अपने दादा की तरफ देख रहा था। ये देखकर माँ ने पूछा,
अरे बेटा, तुम दादाजी की तरफ क्या देख रहे हो और अपना खाना भी नहीं खा रहे हो?
बच्चा बड़ी मासूमियत से बोला,
मम्मी, मैं ये सोच रहा हूँ कि जब आप बूढ़े हो जाओगी तो मैं आपको दादाजी की तरह कोने में बिठा कर खाना दूंगा।
बच्चे के मुंह से ऐसा सुनते ही बेटे और बहू के कान कांप उठे। शायद बच्चे की बात उनके मन में बैठ गई थी, क्योंकि बच्चे ने मासूमियत के साथ एक बहुत बड़ा सबक दोनों लोगों को दिया था। बेटे ने जल्दी से आगे बढ़कर पिता को उठाया और वापस टेबल पर खाने के लिए बिठाया। उन्होंने ऐसा इसलिए किया ताकि बुढ़ापे में उनके साथ ऐसा ना हो, उनके बच्चे उनसे प्यार करें, उनका सम्मान करें और उनकी बात माने। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है, जैसी करनी वैसी भरनी।